अस्सलाम अलेकुम स्टुडेंट्स होप और फाइन एंज्वाइन गूट हेल्थ स्टुडेंट्स आज मैं आपको आटॉमिक और्बिकल हाइब्रिडाइजेशन के बारे में एक्स्पैन करने जा रहा हूं आप लोगों ने हाइब्रिडाइजेशन का कॉंसेप्ट अलरडी प स्टुडेंट्स होता है इस प्रॉससेश ऑफ में को हम हाइप्रिडाइजेशन का नाम देते हैं सो हाइब्रिडाइजेशन क्या है mixing of atomic orbitals of different energy and shape to form orbitals of same energy and shape is called hybridization hybridization की different types होती है और उनमें से जो types हम discuss करने जा रहे हैं यहां पर जो कि आपके syllabus में included है उनमें एक sp3 hybridization है sp2 hybridization है और sp hybridization है तो हम आज के topic में sp3 hybridization को discuss करेंगे so sp3 hybridization क्या है पेटा जब एक s orbital और तीन p orbitals mix होते हैं तो उनकी mixing से four new orbitals की formation होती है ठीक है और वो जो four new orbitals बनते हैं वो hybrid होते हैं because they have both the properties of the s orbital as well as the p orbital उनको हम कहते हैं sp3 hybrids और यह जो process of mixing है इसका नाम है sp3 hybridization so mixing of one s and three p orbitals to form four sp3 hybrid orbitals is called sp3 hybridization इसकी example बिल्कुल बिटा ऐसे है suppose आपके पास four buckets हैं और three buckets में white paint है और एक bucket के अंदर red color का paint है आप क्या करते हैं आप एक drum के अंदर वो four buckets को mix कर देते हैं तो mix करने के बाद आप दुबारा से buckets के अंदर उस paint को डालते हैं तो four buckets जो हैं वो बनेंगी paint की तो यहां से एक point आपका clear हो गया कि जितने orbital mix होते हैं उतने ही नए orbital बनते हैं अगर आपने four buckets paint की mix की हैं तो जब आप वापस उनको buckets में डालेंगे तो four ही buckets बनेंगी एक बात दूसरी बात बेटा जब आप buckets में वापस डालोगे तो जब आपने initially buckets को mix किया था तो उनमें three buckets white color की थी एक red color की जब आप वापस डालोगे तो अब ना तो red color है paint का ना white color है अब उन तोनों का एक mixture सा बन गया pink सा color बन गया है ठीक है अब ना red है ना white है बिल्कुल ऐसे ही hybridization में होता है कि जब एक s और तीन p orbital mix होते हैं तो ना s की shape रहती है ना p की shape रहती है s की energy कम होती है p की energy ज़्यादा होती है mixing के बाद चारों orbital जो नए बनते हैं उनकी energy भी same हो जाती है और उनकी shape भी बिल्कुल ऐसे ही हो जाती है जैसे के paints को mix करें three white और एक red को तो बिल्कुल जो चारों paint बनेंगे वो बिल्कुल एक जैसी shape के होंगे सारी एक जैसे color के होते हैं तो यह जो process of mixing का इसका नाम है sp3 hybridization आएं थोड़ा सा इसको मज़ीद discuss करते हैं sp3 hybridization तो बिटा sp3 hybridization हम इसको इस तरह से लिखते हैं इसको define हम इस तरह से कर सकते हैं mixing of one s and three p orbitals to form for sp3 hybrid hybrid orbitals ठीक है और वो जो नए orbitals बनेंगे उनकी जो प्रॉपर्टीज है वो s वाली भी होंगी और p वाली पी ना तो वो प्यूर s होगा ना प्यूर प्यूर पी बलके दोनों की प्रॉपर्टीज उसमें जमा orbital है ठीक है तीन हिसे पी के हैं कि तीन पी थे एक s था तो इसकी हर और जो नया समेट्रिकल होता है यह s orbital है p orbital आपको पता होना चाहिए कि यह हमारे पास 3 होते हैं यह py है ठीक है जी इसी तरह से यह हमारे पास एक px है ठीक है इसी तरह से यह हमारे पास एक p z orbital है ठीक है तो यह 1s और यह 3p orbitals है py px और pz तो जब यह तीनों mix होंगे तो हमारे पास 4 नए orbital बनेंगे मैं चारों बनाने के पज़ए सिर्फ एक बना देता हूं और उन सब की shape ऐसी करते होगे तो ना तो यह shape s से मिलती है नहीं यह p से मिलती है बलके यह s और p के दर्मियान की shape है p में दो loops है तो यहाँ पर एक loop है लेकिन थोड़ी सी बल्की सी होगी है s की mixing की वेज़ा से और इस तरह के चार orbital बरेंगे और इनका नाम क्या है इनका नाम है sp3 तो मैंने यह पर लिख दिया कि 4 की formation होगी तो 4 sp3 hybrid orbital बरेंगे यह हमने इसको define कर दिया अब हम इसकी example discuss करेंगे और थोड़ी सी और बातें इसके बारे में discuss करेंगे आपको बिटा जब exam में question आता है तो आपको question कि चीस तरह से आता है कि what is sp3 hybridization discuss with example of methane या with example of ethane बिटा एक बात याद रखें organic compound में जब carbon सारे bonds single bond बना रहा होता है जब carbon के सारे bonds single bond होते हैं तो उस वकद carbon के अंदर sp3 hybridization होती है तो जब भी आप देखें के carbon single bonds की formation कर रहा है तो इसका मतलब है carbon के अंदर sp3 hybridization है और आपको पता है alkane के अंदर जो carbon होता है carbon single bond बनाता है तो इसलिए alkane में जितने भी carbon atoms होते हैं वो सारे sp3 hybridized होते हैं तो हम यह दो alkane की example को discuss करेंगे पहले हम methane की example को discuss कर लेते हैं तो example में आपको पूरा procedure बताऊंगा कि इसको लिखा कैसे जाता है ताकि आपको यह पता हो सारा उसी method के जरीए से आप लिखो के उसी तरह से आपको पूरे marks भी मिलते हैं तो हम structure of ethane को discuss करेंगे sp3 hybridization की मादद से structure of ethane structure of sorry पहले methane discuss कर लेते हैं structure of methane आपको पता है methane का formula होता है CH4 और methane के अंदर जो carbon है वो carbon four single bonds बना रहा है four hydrogens के साब तो इसका मतलब है carbon में sp3 hybridization है because जब भी carbon four single bonds की prevention करेगा तो carbon में sp3 hybridization होती है तो यहां पर सबसे पहला काम हमने यह करना होता है कि we write down the electronic configuration of carbon तो आप यहां पर लिखेंगे carbon का ground state electronic configuration फिर carbon का excited state electronic configuration और फिर carbon का hybridized state electronic configuration 1s, 2s, 2px, 2py और 2pz 1s, 2s, 2px, 2py और 2pz बैटा carbon का जो atomic number है वो है 6, 1s में 2 electrons होते हैं हम इस तरह से put कर देते हैं 2s में 2 electrons इस तरह से 2px में 1 electron, 2py में 1 electron तो यह 6 electron पूरे होगे 2pz empty है अब आपको पता है carbon जो है वो 4 bond बना रहा है तो इसका मतलब है carbon के पास 4 half field orbital होने चाहिए जबके यहां पर 2 half field orbital है तो 4 half field orbital कैसे होंगे एक electron जो है it will be promoted from 2s to 2pz orbital क्योंकि 2s और 2p में के energy में कोई जादा difference नहीं है तो energy में जादा difference होने की जैसे 2s में से एक electron प्रोमोट होकर 2pz में चला जाएगा तो अब हमारे पास excited state configuration आजाएगा 1s में 2s में now we have 1 electron 2px 1 electron 2py 1 electron 2pz 1 electron अब बेटा यह 4 half field orbitals है इसका मतलब है अब carbon 4 bonds बना सकता है जो के उसने बनाए में methane के अदर अच्छा अब bond बनाने से पहले जब हम carbon के hydrogen के साथ bonds को देखते तो इस सारे bonds बिलकुल एक जैसे है तो बिलकुल एक जैसे होने का मतलब यह है कि एक जैसे- और्बिटल से बने जबकर हमारे पास यहां-पर orbital sr है pr तरक है तो यहां पर हमारे पास जो अवैलेबल orbitals है वो मुग्तनि है जबके यह जो bonds है कि सारे एक जैसे- आर्बिटल's पनते है तो इस बात को explain करने के लिए फिर हम यह कहते हैं कि यह mix हो जाते हैं और mix होके एक जैसे हो जाते हैं इनकी hybridization हो जाती है यह एक जैसे हो जाते हैं इसके फिर जो bond बनते हैं वो एक जैसे होते हैं तो अब इनकी hybridization होगी तो hybridization किसकी होगी बेटा hybridization जो है यह 2S 2PX 2PY और 2PZ यह 4 orbital mix हो जाते हैं और जब यह mix हो जाते हैं तो मैं 1S के नीचे 1S से लिख रहा हूँ अब यह बेटा 4 orbital जब mix होंगे 1S और 3P तो मैंने कहा 4 hybrid orbital बनेंगे वो कौन से hybrid orbital बनेंगे SP3 तो मैं यहाँ पर SP3 लिख रहा हूँ और यह SP3 orbital कितने बनेंगे क्योंकि 4 orbital mix हो रहे हैं तो 4 SP3 orbitals की formation होगी तो यह 1, 2 यह 3 और यह 4 SP3 orbitals बन गए अब बेटा यह जो electron इनके अंदर थे वो यहाँ पर hybrid orbital में आ जाएगे क्योंकि यह orbital तो खतम हो गए mix होके तो अब यह electron जो इनमें थे 4 वो यहाँ पर आ जाएगे अब बेटा यह जो 4 hybrid orbitals हैं यह 4 hybrid orbitals क्या करते हैं इस hybrid orbitals are directed towards the corners of a tetra hydron बेटा और अर्बिटल के अंदर electron है न और electron में repulsions होती है तो electron repulsions से बचने के लिए एक दूसरे से दूर जाएंगे तो इसलिए यह 4 orbital एक दूसरे से maximum distance पर चले जाते हैं पर वो जो maximum distance होता है वो यह होता है कि tetra hydron के corners की तरफ यह चले जाएं तो these 4 hybrid orbitals these 4 hybrid orbitals are directed towards corners of a regular tetra hydron making an angle of 109.5 degree यह आप important बात लिख देंगे यहाँ पर important बात है कि regular tetra hydron की शकल में होंगे यह 4 hybrid orbital और इनका जो angle होगा यह 109.5 degree होगा अब हम इसकी shape भी देखते हैं कि वो shape कैसी बनेगी application है तो यह बुटा carbon है आर carbon के पास 4 hybrid orbitals है 1 hybrid orbital हम ऐसके करके बना जेते हैं वह जो smalls बाली loop होती हैं हम शोइँ नहीं करते है जो bigger loops होती हम मशोइँ तर लेते है एक इस तरह से एक इस तरह से और एक ऐसके बना चरjon 10 मुलिझ होता है, रोगेवे, ये तेहीं OSB3 होता है और 12 मुलिझ हो सब्सारी विल्च साफड़कों अर्भ कासथने हम रोगेवे, अब होता यह है कि बेटा आपको पता है hydrogen जो होता है hydrogen का atomic number होता है 1 ठीक है और इसका electronic configuration होता है 1s1 hydrogen के पास एक s orbital होता है वो भी half field होता है तो hydrogen क्या करता है बेटा एक hydrogen atom आता है और वो आकर इस sp3 orbital के साथ overlap कर लेता है एक electron बेटा hydrogen का और एक carbon का दोनो pair बनाते हैं तो bond बन जाता है एक hydrogen आकर यहां पर overlap करता है और यहां पर overlap करके वो एक hydrogen atom आता है और आकर यहां इस sp3 orbital के साथ overlap कर लेता है एक electron hydrogen का एक sp3 orbital का दो electron pair up होते हैं bond बन जाता है एक hydrogen atom आता है और आकर इस sp3 orbital के साथ overlap कर लेता है यहाँ पर bond बन जाता है और एक hydrogen यहाँ पर आकर इस sp3 orbital के साथ overlap कर लेता है तो एक bond यहाँ पर बन जाता है तो आप इसकी explanation में एक line में आप इसको explain कर देते हैं structure को कि these four sp3 hybrid orbitals of carbon separately overlap with one s orbital of hydrogen and make four sigma bond बेटा जो orbital है वो आमने सामने से आकर overlap करते हैं तो इसलिए जो bond बनेगा वो sigma bond बनेगा ठीक है और यह जो geometry बन जाएगी बेटा यह tetrahydral geometry होगी और इस geometry को हम तोड़ा इस तरह से भी देख सकते हैं यह देखें जड़ा इसको यह carbon है बिटा अगर मैं से बॉंड्स बनाओ और बिटल्स नहीं बनाओ तो यह बॉंड्स ऐसे lines की मदद से शोग कर सकते हैं यह इस तरह से एक ऐसे करके और एक ऐसे करके ठीक है जी यहाँ पर hydrogen है यहाँ पर hydrogen आ गया एक hydrogen यहाँ पर आ गया और एक hydrogen यहाँ पर आ गया तो अगर आप क्या करें इनको connect कर दें ऐसे dots की मदद से इन hydrogen को तो आपको बता चलेगा कि यह जो geometry बनी है यह tetrahedral geometry बनी है तो यह tetrahedral geometry बन गी है और यहाँ पर यह जो bond angle है यह सारे bond angle 109.5 degree के bond angles हैं so this was the structure of methane फिर एक structure और पूछा जाता है ethane का तो ethane के structure को देखते है structure of ethane की जब बात करेंगे तो आपको पता है ethane के अंदर दो carbon atoms होते हैं यह CH3 single bond CH3 आपको पता है ethane में भी carbon हो है वो सारे single bond बना रहा है तीन single bond hydrogen के साथ एक single bond दोनो carbon आपस में बना रहे हैं तो इसका मतलब carbon में sp3 hybridization है इस carbon में भी और इस carbon में भी ठीक है तो आप electronic configuration बिल्कुल जैसे मैंने methane का लिखा आपने वरसे electronic configuration लिखने ना और सिर्फ structure different बनेगा अब बेटा carbon है तो carbon में sp3 hybridization है तो मैं यह carbon लिख रहा हूं और carbon में sp3 hybridization है चार hybrid orbital बनेगे मैं जरा shape इस तरह से करके बना रहा हूं ठीक है एक ऐसे करके sp3 orbital एक ऐसे करके और एक ऐसे करके बना ठीक है यह carbon है और यह इसके 4 sp3 orbitals हैं ठीक है यहां पर हम no down कर देते हैं these are 4 sp3 orbitals of carbon अच्छा अब दूसरा जो carbon है उसमें भी ऐसा ही हुआ तो उसके भी हम 4 orbital इस तरह से बनाएंगे कि इसका हमने एक orbital इस तरह बनाएं तीन इस तरह करके बनाएं बैसिकली होता ही है structure कुछ इस तरह से करके कि ऐसे करके टीन ओर और एक ओर ऑर बेट लोते हैं ठीक है और एक और इस तरह करके उपर लगा होता है ठीक है जी तो यह मैंने ऐसे करके बना दिये के यह तीन इस तरफ एक एसे करके अब इसका एक इस तरफ बना देते हैं तो यह ईसका आइस पिछ्री और्बिटल इस तरफ आ गया और यह तेन मैं इस तरफ करके बना नूथ ठीक है? यह है तो यह इसके अरह आपको पता है, SP-3 ऑर्बितल थे अंदर एक-एक, क्या है? अलेक्ट्रॉन है क्पर यहाँ पर एक इस कार्बन का आलेक्ट्रॉन और एक इस कार्बन का आलेक्ट्रॉन इन दोनों के hybrid orbital ने overlap किया इनके दो electron pair up होगे इन दोनों के दर्मियान में bond बन किया चोके carbon और carbon के दर्मियान में bond है और बाकी के जो hybrid orbitals हैं वो मतलब इस carbon के जो तीन hybrid orbital हैं वो तीन hydrogen's के साथ separately overlap कर लेंगे ऐसे एक hydrogen, यहाँ पे second hydrogen और यहाँ पे third hydrogen एक एक electron hydrogen का होगा दो-दो electron बनेंगे तो bond की formation हो जाएगी इसी तरह से इस carbon के जो तीन hybrid orbital हैं वो भी तीन hydrogen's के साथ overlap करके तीन sigma bond बना देंगे तो यहाँ पर यह hydrogen का और बना देंगे ऐसे कर देंगे लाइक दिस लाइक दिस तो यह इस तरह से structure हो जाएगा ethane का तो इसको draw बहुत अच्छे से करना है electronic configuration में कोई mistake नहीं होना चाहिए drawing में कोई mistake नहीं होना चाहिए explanation में आपने एक line में आप यह बताऊगे कि one sp3 orbital of carbon overlap with sp3 orbital of other carbon and make sigma bond 3 sp3 orbital of each carbon इसके भी और इसके भी separately overlap with hydrogen and form 3 sp3 sigma bonds तीन यह बनाएगा तीन यह बनाएगा ठीक है तो 3 sigma bonds 3 sigma bonds और 1 sigma bond total number of sigma bonds 7 हो जाएगे so this was all about sp3 hybridization all the best Allah Hafiz से हमँए आफ 1 6